हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं कुट्टू के आटे की आलू की पकौड़ी। ये पकौड़ी खाने में बहुत ही टेस्टी लगती हैं। आप इसे किसी भी व्रत में बनाकर खा सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बगल वाली घंटी को ज़रूर दबाएँ, जिससे नई वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलते रहेंगे। तो चलिए कुट्टू के आटे की पकौड़ी बनाना शुरू करते हैं। पकौड़ी बनाने के लिए हमने यहाँ पर चार मीडियम साइज़ के आलू लिए थे, जिसको हमने छील कर धोकर इस तरह से गोल गोल पीसेस में काट कर पानी में भिगो कर रख दिया, जिससे आलू काले ना पड़ें। साथ ही 200 ग्राम यहाँ पर हमने कुट्टू का आटा लिया है, 10-12 कुटी हुई काली मिर्च ली है, एक स्पून सेंधा नमक लिया है, थोड़ी सी धनिया पत्ती बारीक कटी हुई और पाँच छः हरी मिर्च जिसको भी हमने बारीक काट लिया है। सबसे पहले हम कुट्टू के आटे को एक मिक्सिंग बाउल में डाल लेंगे। इसमें फ्रेश कुटी हुई काली मिर्च डाल देंगे, सेंधा नमक इसमें डाल देंगे, बारीक कटी हुई हरी मिर्च इसमें डाल देंगे। हम इसमें लाल मिर्च का यूज़ नहीं कर रहे हैं। साथ ही बारीक कटी हुई हरी धनिया पत्ती डाल देंगे। अगर आप लाल मिर्च खाते हैं तो आप इसमें डाल सकते हैं और थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालते जाएंगे और इसका एक घोल तैयार कर लेंगे। सारा पानी एक साथ ना डालें, थोड़ा-थोड़ा करके ही पानी इसमें डालते जाएं और उसके बाद इसको हम अच्छी तरह से घोल लेंगे। इसका हमें एक पतला घोल तैयार करना है जिससे कि हम पकौड़ी बना सकें। तो हमने यहाँ पर कुट्टू के आटे का एक घोल तैयार कर लिया। आप देख सकते हैं कितना पतला है। इसी तरह से हमें इसका घोल चाहिए जिससे कि हम आलू को इसमें डिप करके निकाल सकें। तो अब हम इसमें आलू डाल देंगे और उनको हम कुट्टू के आटे के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। हमने गैस के ऊपर कढ़ाई में तेल गर्म करने के लिए रख दिया है। हमारा तेल अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। तो इस तरह से हम आलू के ऊपर कुट्टू का आटा लपेटते हुए इनको हम गर्म तेल में डालेंगे और फ्लेम को मीडियम रखें। हाई फ्लेम पर पकौड़ी ना बनाएं, नहीं तो पकौड़ियाँ जल जाएंगी और आलू हमारा कच्चा रह जाएगा, क्योंकि हम कच्चे आलू की पकौड़ी बना रहे थे। इस तरह से करके हम एक एक आलू को लपेट कर कढ़ाई में डालते जाएंगे। जितने आलू एक बार में आ सकते हैं उतने ही हम कढ़ाई में डालेंगे और इनको दो तीन मिनट तक सिकने देंगे। ये एक साइड से सिक जाएंगे। आप देख सकते हैं ये सिक चुके हैं। तो अब हम इनको पलट देंगे और दूसरी साइड से भी इनको सिकने देंगे। हमको पकौड़ियों को मीडियम फ्लेम पर ही सेकना है।
जैसे जैसे पकौड़ियाँ सिकती जाएंगी इनका कलर चेंज होता जाएगा। तो उसके बाद हम दो तीन मिनट सेकने के बाद हम इनको फिर से पलट देंगे और दूसरी साइड से थोड़ी देर और सिकने देंगे, जिससे कि हमारे आलू अंदर तक बहुत अच्छी तरह से पक जाएंगे। और बीच-बीच में इसको पलटते हुए हम इसी तरह से थोड़ी देर और सेक लेंगे। हमारी पकौड़ियाँ सेक कर यहाँ पर तैयार हो चुकी हैं। तो अब हम इनको करछी को टेढ़ा करते हुए बाहर निकाल लेंगे और इसी तरह से हम बाकी की सारी पकौड़ियाँ भी तैयार कर लेंगे। कुट्टू के आटे की पकौड़ियों को आप हरी चटनी के साथ, इमली की खट्टी मीठी चटनी के साथ या फिर चाय के साथ भी सर्व कर सकते हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती हैं। तो आप हमारी इस रेसिपी को ट्राई करें और फिर कमेंट करके हमें बताएं कि आपको हमारी यह रेसिपी कैसी लगी। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसी के साथ आप सभी को राधे राधे।